अठारा जुलाई से संसत का मौनसुन सत्र शूरू होने वाला है जिसे लेकर सरकार विपक्ष से सहयोग मांग रही है लेकिन वहीं विपक्षिप पार्टियां मुदी सरकार को घेरने की रड़नेती बना रही है आज कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सोनिय गांधी के आवास पर कॉंग्रेस नेताओं की बैठक हुई जिसमें ये तै किया गया कि पार्टिय किस-किस मुद्धे पर अपने आकरामक तेवर दिखाएगी मुदी सरकार मौनसोन सत्र के लिए चाहे कितनी भी तैयारियां कर ले लेकिन विपक्ष ने उसे घेरने की ठान ली है एक तरब जहां तमाम विपक्ष पार्टियों ने बैठक की तो वहीं उससे पहले कॉंग्रेस नेताओं ने मेटेंग गरेजेंडार टाई किया है सूत्रों के मुताबिक कॉंग्रेस नेताओं ने महिला सुरक्षा, महंगाई, पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों, आर्थवेवस्ता की खराब हालत को लेकर सरकार को घेरनी की रड़नीती पर चर्चा की इसके साथ ही राज्य सभा के उप सभापती के चुनाओ को लेकर भी बात चीत हुई बैठक में मौजूद कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी, पूरु प्रधान मंतरी मनमुहन सिंग, लोगसभा में पार्टी की नेता मलका अरजुन खडगे राजिसभा में नेता प्रतिपक्ष याजाद ने यही तै किया कि इस बार कॉंग्रेस सांसन सदन में मौधी सरकार की नाकामिया गिनवाएंगे कॉंग्रेस जानती है कि अगर अब वो विपक्ष की भूमिका में नहीं आई तो 2019 लोगसभा चुनाओं में मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं इसलिए वो मौन सुन सत्र में मौधी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने को त्यार है अब देखना होगा कि सरकार कॉंग्रेस की इस घेरा बंदी से कैसे बचती है डीवी लाइब की रिपोर्ट